पाकिसान ने 6 मुकाबलों में से मातर 2 ही मुकाबलों में जीत दर्च की है अपने पिछले मुकाबले में हारने के बाद पाकिस्तान का अगला मुकाबला बांगला देश के साथ होने वाला है बबताते की मुकाबला हारने के बाद पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम की हर जगा आलूशना हो रही है साथ इसाथ पाकिस्तान में भी उन्हें काफी ट्रोल किया जा रहा है हाला कि बाबर आजम एक बहतरीन बल्लेबास है बावजुदिस के उन्हें काफी ट्रोल होना पड़ रहा है लेकिन दोस्तों अगला मुकाबला पाकिस्तान की टीम को बाबर आजम तो एक बहतरीन बल्लिबास है ही लेकिन दोस्तों क्या आप जाते हैं कि बाबर आजम के फेवरेट बल्लिबास कौन से है आपको बता दें कि जब बाबर आजम से उनके फेवरेट बल्लिबासों का नाम पूछा गया इस समय स्टार बल्लेबाजों में श्युमार बाबर आजम ने वर्लकप 2023 के दोरान अपने जिन तीन पसंदेदा खिलाडियों का नाम लिया है उनमें सबसे पहला नाम है भारती बल्लेबास विराट कोहली का विराट के बार उन्होंने टीम इंडिया के कप्तान रोहित चर्मा का भी नाम लिया है और इन दोनों के अलावा उन्होंने न्यूजलेंड के केन विल्यमसन का भी नाम लिया है दरसले टीवी शो में बाबर आजम ने अपने पसंदेदा खिलाडियों पर बात करते हुए उन्होंने कहा केन विल्यमसन रोहित चर्मा और विराट कोली को सबसे ज्यादा पसंद करता हूं क्योंकि ये बेस्ट खिलारी हैं उन्हें पर इस्तिती को संभाल ना आता है और वो इस्तिती को काफी अच्छे से आप कैसे run करते हैं तो ये चीजें बहुत जादा matter करती हैं और मैं ये चीजें कोशिश करता हूँ कि देखूं कि उस दोरान उनकी क्या मान सकता है वो कैसे चीजों को handle करते हैं इसे लिए ये जो है वो best खिलाडी है यानि कि दोस्तों देखा जाए तो बाबराजम कही न कहीं विराट कोली, रोही शर्मा और केन विलिमसन के खेल को काफी पसंद करते हैं और हर परिस्तिती को संभालने की चीजों पर काफी गौर करते हैं विराट कोली के साथ बाबराजम की अच्छी bonding भी काफी बार देखी गई है फील्ड पर तो ये है वो तीन खिलाडी जो कि पर और हुश कर ओड़ा कि चैना है निचे कॉमेंट सेक्छन में हमारे साथ जरू शेयर करें